Hello friends, आज मैं आपको relative pronouns के बारे में बताने जा रहा हूँ कुछ बच्चों को क्या मतलब, ज्यादा तर बच्चों को ऐसा लगता है कि what का मतलब क्या होता है, when का मतलब कब होता है, where का मतलब कहा होता है whom का मतलब किसे, किसको, किसने होता है whose का मतलब किसका, किसके, किसके होता है ये होता है लेकिन जब जब हम question करते हैं तब इनका मतलब का से होता है लेकिन जब इनी words को हम conjunction के रूप में यूज करते है conjunction क्या होता है conjunction जो दो sentence को जोड़े या दो वर्डों को जोड़े तो उसको हम conjunction बोलते है तो जब हम इनी वर्डों को conjunction के रूप में यूज़ करते है तो इनकी जो meaning होती है वो का नहीं रह जाती है उसका मतलब जा से हो जाता है तो जैसे मैं example बताओं यहाँ पे जैसे what का मतलब है जो तो देखो यह example मैंने दिया हुआ है कि he could not believe वह विस्वास नहीं कर सका what यानि जो I was saying जो मैं कह रहा था second example है I know मैं जानता हूँ where means क्या होता है कहां लेकिन यहाँ पे क्योंकि यह conjunction के रूप में यूज़ हो रहा है तो इसका meaning है जहां तो इसका meaning हुआ कि I know मैं जानता हूँ where यानि जहां you are living जहां तुम रह रहे हो तो ठीक है friends तो आप यह ना सोचें कि इसका मतलब हमेशा का होता है जब यह conjunction के रूप में use होता है तो उनका मतलब जा हो जाता है तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ पहला है what यानि इसका meaning होता है जो second है when हिंदी है इसकी जब third aware यानि जहां whom जिसे जिसको जिसने और यह four living thing के लिए आता है यानि सजीव के लिए आता है यानि मनुश्य के लिए आता है fifth है whose जिसका जिसके जिसकी sixth है how many जितना जितने जितनी और यह four countable के लिए आता है जिने हम गिन सकते हों seventh है how much जितना जितने जितनी और यह four uncountable के लिए आता है जिसे हम ना गिन सकें जिसे पानी है दूध है चाय चीनी बाल वगेरा next है from where जहां से in which जिसमे by which जिसके द्वारा या फिर जिस से for which जिसके लिए under which जिसके अंतगरत because of which जिस वजे से या फिर जिस कारण से फिर what kind of या फिर what short of या फिर what type of इसकी हिंदी है जिस परकार का या फिर जिस तरह का 15 है at what time या फिर at which time जिस समय या जिस समय पर आगे है 16 है how long जब से या फिर जितने समय से या फिर जितनी देर 17 है how far जितना दूर या जितनी दूर 18 है after which जिसके बाद 19 है to whom जिससे या जिसको और ये for living thing के लिए आता है who जो की जिसको for living thing यानि सजीव चीजों के लिए आता है 21 which जो की जिसको for non living thing यानि की निर्जीव के लिए आता है और animals के लिए आता है 22 what for जिस लिए या जिसके लिए next है 23 for whom जिसके लिए ये भी for living thing यानि सजीव के लिए आता है 24 with whom जिसके साथ ये भी for living thing यानि सजीव के लिए आता है 25 about which जिस बारे में या जिसके बारे में 26 with which जिसके साथ 27 है since when 28 है how many times जितनी बार 29 है how often अक्सर जितनी बार तो आपको अगर ये मेरी वीडियो पसंद आई तो आप जरूर इसको सब्सक्राइब और लाइक करें